सो हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने कहा था कि अब हम रोज़ देखिए जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे उसके आंसर्स मैं दूंगा। तो इसके लिए फर्स्ट वीडियो हम लेकर आ चुके हैं जिसमें हम बात करेंगे जो भी आपके क्वेश्चंस थे, क्वेश्चन मतलब जो भी कमेंट आपने किए थे उसके आंसर्स आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है राकेश जी का। उनका क्वेश्चन है सेमीकंडक्टर्स और ईवी शेयर कौन से लेने चाहिए। अब देखिए बहुत ज़रूरी बात आपको समझनी पड़ेगी, जो एग्जैक्ट अभी सेमीकंडक्टर्स की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए सेमीकंडक्टर्स के एग्जैक्ट कोई कंपनियाँ आई नहीं है। ये बात बिल्कुल सही है कि शुरुआत हो चुका है इसके अंदर काम, सरकार भी देखिए कोशिश कर रही है कि किस तरीके से सेमीकंडक्टर्स के अंदर सही तरीके से इंट्रोड्यूस किया जाए। लेकिन आपको याद होगा कि अभी धोलेरा के अंदर टाटा ग्रुप ने स्टार्ट कर दिया, मतलब स्टार्ट ऑलमोस्ट हो चुका है, उनके द्वारा आसाम के अंदर भी किया जाएगा। सीजी पावर में बीच में न्यूज़ निकल कर आई थी कि वो सेमीकंडक्टर्स का काम करने वाले हैं। तो नो डाउट देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग, अ, मेरे हिसाब से पूरा ये इंडस्ट्री रहेगा और नो डाउट देखिए इंडस्ट्री के अंदर ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ये कंपनीज रहेगी जो बहुत अच्छी ग्रोथ करेगी, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। बट अगर आप देखिए EV shares की बात करते हैं तो EV shares में एक बाउंड्री क्या आ जाती है कि आप क्या पर्टिकुलर कंपनी को बाय करने की बात कर रहे हैं, राइट। फॉर एग्जांपल देखिए ईवी के अंदर अगर आप फोर व्हीलर में जाएंगे तो आज Tata Motors सबसे बड़ा नाम है। टू व्हीलर्स में आप कह सकते हैं कि यहाँ पर बाकी कंपनीज है, जैसे कि टू व्हीलर में आप देख सकते हैं एक ओला नाम की कंपनी है, बट अभी तक लिस्ट नहीं हुई है, राइट। तो ऐसे भी मार्केट लीडर्स है। बट स्पेसिफिकली अगर आप मुझसे पूछेंगे कि दोनों में से सबसे बेटर कौन सा रहेगा for a longer period of time, क्योंकि हम बात करेंगे सिर्फ लॉन्ग टर्म की, तो लॉन्ग टर्म में मेरे हिसाब से सेमीकंडक्टर्स ज़्यादा यहाँ पर आपको बढ़िया रहेगा। बिकॉज फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं एक कंपनी की बात करता हूँ Tata Motors की, फॉर एग्जांपल बहुत अच्छी कंपनी है, वो उसके ऊपर हम नहीं जा रहे कि देखिए कंपनी खराब है या फिर अच्छी है, लेकिन ये बात ध्यान रखिए Tata Motors को मान लीजिए सेमीकंडक्टर्स की या फिर चिप्स की शॉर्टेज हो गई फॉर एग्जांपल, तो चिप्स वो कोई सी भी कंपनी से आउटसोर्स मतलब कोई सी भी कंपनी से ले सकता है। लेकिन यही अगर आप Tata Motors को देखेंगे तो वो सिर्फ अपनी गाड़ियाँ बेच पाएंगे, तो इनके पास बाउंड्री यही है। लेकिन सेमीकंडक्टर वाली कंपनी हर एक कंपनी को जिसको भी चिप्स की, अ, ज़रूरत है या फिर सेमीकंडक्टर की ज़रूरत है उनको बाय, अ, उनको भेज सकता है। तो नो डाउट उनके लिए एक पॉजिटिव बात है कि उनके पास वाइड एरिया है काम करने के लिए, ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट चीज़ नजर आती है। अदरवाइज अब देखते क्या होता है, बिकॉज देखिए धीरे धीरे करके इसके अंदर भी कंपटीशन तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, बट जैसा मैंने कहा ये अच्छी कंपनीज रहेगी लॉन्ग टर्म के अंदर। सेकंड का दोस्तों जो क्वेश्चन है वो है मोनू जी का। उनका क्वेश्चन यही है कि what to do with Gopal Snacks shares holding from IPO. तो गोपाल स्नैक्स ऑलमोस्ट देखिए 4400 करोड़ की मार्केट कैप है इसकी, थ्री फिफ्टी नाइन रुपीज़ के करंट प्राइस पे मिल रहा है, थ्री फोर्टी टू का इसका बावन हफ्तों का लो है, थ्री नाइन्टी थ्री का बावन हफ्तों का हाई है, तो ऑलमोस्ट लो के करीब ट्रेड कर रहा है, 40 के आसपास की पी है। गोपाल स्नैक्स नो डाउट देखिए अपने आप में जानी मानी कंपनी है, उसको कोई डिनाई नहीं करेगा। Return on capital employed, return on equity दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये दोनों काफ़ी बढ़िया है।
हमेशा दोस्तों ये बात ध्यान रखिए कि जो भी कंपनीज आप लेते हैं, राइट, आप उसको ये आपको देखना रहेगा सबसे पहली बात तो कि वहाँ पर ग्रोथ कितनी हो रही है। अगर मैं इनकी ग्रोथ की बात करता हूँ तो एक बात आपको समझ में आएगी, ग्रोथ आप क्वार्टर बाय क्वार्टर तक ठीक है, कंपेयर ज़्यादा नहीं कर सकते, बट वाई बाय देखिए तो पिछले तीन साल का जो डेटा है हमारे पास उसके हिसाब से सोलह परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर हुई है सेल्स की, और तीन साल के अंदर profit growth almost thirty seven percent की, तो ठीक है, प्रॉफिट ग्रोथ अच्छी कंपनी की देखने को मिल रही है। हाँ, सेल्स के ऊपर कंपनी को काम करने की जरूरत है। और क्यू वन की जो अभी नंबर्स निकल कर आए सितंबर के जो हमारे पास अवेलेबल है, जिसमें सिक्स सेवेंटी सिक्स करोड़ का दोस्तों कंपनी ने सेल रिपोर्ट किया था, उससे एक साल पहले सिक्स नाइन्टी नाइन करोड़ का था। तो क्या मतलब है इसका, ग्रोथ कंपनी की क्या उस प्रकार से नहीं हुई है? नो डाउट ऐसा तो लग रहा है। मुनाफा देखा जाए तो कंपनी का ठीक है, मतलब प्रॉफिट जो नेट प्रॉफिट है वो करीबन फिफ्टी सिक्स करोड़ का था, पहले फिफ्टी टू करोड़ का था। इसके सेकंड ऑफ अप्रैल को नंबर्स भी आने वाले हैं। सो मेरे हिसाब से देखिए कंपनी तो ठीक है, अगर आप इसके पीयर्स को देखेंगे जिस वैल्यूएशन पे अवेलेबल है तो ये कंपनी ऐसा नहीं कि कोई बहुत ज़्यादा हाई प्रीमियम पर आपको मिलेगी, बट ज़रूर देखिए जैसे कि यहाँ पर बीकाजी फूड्स है वो सिक्सटी फोर की पी पे अवेलेबल है, ये ऑलमोस्ट चालीस के पी पे अवेलेबल है, तो ठीक है मेरे हिसाब से इसको रखा जा सकता है। बट ज़रूर इस बात को आपको ध्यान रखना है, कोई भी कंपनी को सिर्फ आप एनालाइज कब कर सकते हैं उसके क्वार्टरली अर्निंग से। अगर क्वार्टरली अर्निंग्स ठीक है तो बढ़िया है। हाल फिलहाल में मैंने ये देखा है कि देखिए जो, जो भी आईपीओ की कंपनीज है उनके अंदर काफ़ी तेज़ी से हमको गिरावट देखने को मिल रही है। काफ़ी ऐसी कंपनीज है जिनके वैल्यूएशन मुझे लगता है कि काफ़ी सही लेवल्स पर आ चुके हैं, बट उसके बावजूद भी गिरते हुए नजर आ रहे हैं। तो आई थिंक इट्स बेटर कि थोड़ा सा वेट करें, होल्ड करें और अपने एक स्टॉप लॉस के साथ चले। अगर आपका, अ, सिर्फ यहाँ पर था कि शॉर्ट टर्म के अंदर मुझे पैसा कमा के निकलना है तो फिर अपना एक स्टॉप लॉस लगाकर चल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्या, क्या जो नए आईपीओ डिस्काउंट में लिस्ट हुए हैं, अ, वो कंपनी को फर्दर के लिए हम खरीदना चाहिए, जैसे कि Gopal snacks, JG chemicals, popular vehicle, R K Swami. तो ये देखिए नीरव जी का क्वेश्चन है। अब ये बात आपको समझना पड़ेगा कि डिस्काउंट में मिल रहे हैं तो ऐसा लगता है कि काफ़ी नीचे मिल रहे हैं, बाजार चल रहा है तो ये शेयर्स क्यों गिर रहे हैं। देखिए ये बात आपको समझनी पड़ेगी, बाजार कभी कभार कुछ स्पेसिफिक चीज़ों को गिरा भी देता है। जैसे कि अभी हाल में सारे, जैसे मैंने कहा, सारे ऑलमोस्ट सारे लिस्टेड कंपनीज के जो भी रिसेंट लिस्टेड कंपनीज है उनमें गिरावट हमको देखने को मिल रही है। तो ये अभी देखिए यहाँ पर ट्रेंड हमको चलता हुआ देखने को मिल रहा है। ये बात ध्यान रखिए, इन सब कंपनीज में से आपको ढूंढना होगा कि कौन सी कंपनी फंडामेंटली बढ़िया कर रही है। अगर कोई कंपनी देखिए हर क्वार्टर में ग्रोथ दिखा रही है, हर क्वार्टर में देखिए कंपनी के अच्छे नंबर्स निकल कर आ रहे हैं, उसके बावजूद भी गिर रहा है, तो ये मान लीजिए आपके पास अपॉर्चुनिटी है। जस्ट देखिए अभी मार्केट में जिस तरीके का मूड माहौल है उन कंपनीज को रिलेटेड, उसके कारण ये गिरावट दिखाने, अदरवाइज लॉन्ग टर्म में ये बढ़िया कर सकती है क्योंकि कंपनी फंडामेंटली बढ़िया करती हुई नजर आ रही है, ये स्पेसिफिक बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों लेते हैं यहाँ पर, यूजर का नाम जो भी है। सो क्रेडो ब्रांड, क्रेडो ब्रांड में क्या करें, दो लॉट है आईपीओ से। सो दो अगर आपके पास लॉट है क्रेडो ब्रांड की, क्रेडो ब्रांड पे भी एक बार देख लेते हैं। सो करीबन 1090 करोड़ की क्रेडो ब्रांड की मार्केट कैप है और ये भी शेयर जैसे मैंने कहा बिल्कुल अपने बावन हफ्तों के लो पे चल रहा है। ये भी रिसेंट, रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है।
करीबन चौदह का इसका पी है, फोर्टीन का पी है, return on capital employed, return on equity दोनों काफ़ी बढ़िया है, वहाँ पर भी कोई इशू हमको देखने को नहीं मिलता है। कंपनी की सेल्स की अगर बात करते हैं, जो ग्रोथ देखने को मिली कंपनी की सेल्स के अंदर पिछले तीन साल में, तो मात्र तीन परसेंट की है, लेकिन पिछले तीन साल में मुनाफे की ग्रोथ सेवेंटी परसेंट की है। ज़रूर देखिए इसको इम्पैक्ट हुआ है, क्यों? बिकॉज इस कोविड का पीरियड था तो देखिए कपड़ों की सेल्स तो बिल्कुल ड्रॉप हो चुकी थी, तो वो एक बड़ा रीज़न है कि इनकी सेल्स उस प्रकार से नहीं बढ़ पाई। कंपनी के जो रिसेंट नंबर्स निकल कर आए दोस्तों, उसमें कंपनी ने करीबन डेढ़ सौ करोड़ की सेल रिपोर्ट करी दिसंबर के क्वार्टर के अंदर, और जो कंपनी का मार्जिन था वो करीबन अट्ठाईस परसेंट पर हमको देखने को मिला, और पिछले बार वो तैंतीस परसेंट पे था। तो कंपनी का मार्जिन जो है वो काफ़ी आपको ड्रॉप होता हुआ देखने को मिला, इसमें कोई डिनाई, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है। और कंपनी के मार्जिन जैसे कि अगर आप सितंबर के क्वार्टर में भी देखेंगे तो चौंतीस परसेंट का था दो हज़ार तेईस में, उससे पहले छत्तीस परसेंट का था। तो कंपनी हो सकता है कि देखिए अपने सेल्स को बढ़ाने के लिए थोड़ा सा मार्जिन पे फोकस कर रही हो, मार्जिन को थोड़ा सा नीचे लेकर आ रही हो। बाकी मुनाफा तो देखिए कंपनी का ठीक ठाक है, मतलब वहाँ पर तो ठीक आपको वही देखने को मिला जिस तरीके का ट्रेंड रहता है कंपनी का। देखिए स्पेसिफिकली अगर क्रेडो ब्रांड्स की बात करता हूँ इसके पीएस से, क्योंकि देखिए फोर्टीन का पी है और आज के टाइम में कौन सी कंपनी जो फोर्टीन के पी पे मिल रही है, आई थिंक कोई भी नहीं है, राइट। तो इसका मतलब ये है कि देखिए ठीक है, मतलब इसकी वैल्यूएशन थोड़ी सी नीचे आपको आती हुई देखने को मिल रही है। एक्यूरेट हम वेदांत फैशन से कंपेयर कर सकते हैं, फिफ्टी सिक्स का पी है, मेरे हिसाब से ठीक है, मतलब काफ़ी नीचे आ चुका है। अगर ऐसे देखा, देखा जाए तो थोड़ा बहुत बढ़ने की चांसेस दिखती है, पर ज़रूर देखिए कंपनी के नंबर्स पर फोकस करिए। इनको यही है कि दोस्तों अपने मार्जिन जो है वो तेज़ी से इंक्रीज़ करने पड़ेंगे, और ज़रूर देखिए सेल्स के ऊपर कंपनी फोकस कर रही है, बट मार्जिन में ज़्यादा समझौता नहीं होना चाहिए, ये स्पेसिफिक बात है। ईपैक में बहुत लॉस हो गया है, लॉस बुक कर ले गया। देखो सिंपल सी बात है, आपको समझना पड़ेगा। share market के अंदर देखिए जो भी कंपनी है उसको आपको उसकी फेस वैल्यू पे देखना पड़ेगा। फेस वैल्यू मतलब क्या कि वो किस तरीके की परफॉर्मेंस कर रही है, राइट। अब ईपैक शायद तक एक ए सी टू मतलब ए सी की कंपनी है, right. So almost second largest company है ये, लेकिन ठीक है, मतलब कंपनी की ग्रोथ जो है वो उस प्रकार से नहीं आ रही है, बट ऐसा लगता है कि क्योंकि अब आपको पता ही है समर सीजन आ चुका है, तो यहाँ पर दिखनी चाहिए हमको थोड़े बहुत नंबर्स, अलग आने वाले क्वार्टर्स में नंबर्स अच्छे होने चाहिए और इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। बट ये जैसे मैंने कहा कंपनी को फेस वैल्यू पे लीजिए, कंपनी के नंबर्स पे फोकस करिए, उस तरीके से देखिए। शेयर्स के अंदर देखिए बहुत सारे ऐसे शेयर होते हैं जो सेवेंटी फाइव परसेंट तक नीचे गिर जाएंगे और उसके बाद जो चलना चालू करेंगे वो कोई सोच नहीं सकता है। बट आपको समझ में आना चाहिए कि क्या आपके शेयर में उतनी खासियत है, क्या नंबर्स सही दिख रहे हैं। अगर कंपनी के जैसे मैंने कहा फंडामेंटल्स बुरे नहीं हैं तो कोई इशू नहीं है, गिरते रहते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, राइट। इसके बाद आता है गंधार ऑयल और आईक्यू लाइट रिव्यू। गंधार ऑयल दोस्तों करीबन 2000 करोड़ की मार्केट कैप है इसकी और दो सौ छः रुपये का प्राइस है, दो सौ चार रुपये इसका लो है बावन हफ्तों का और अगेन वहीं ट्रेड कर रहा है। बाकी देखिए 10 का इसका पी हो चुका है अभी करंटली गंधार ऑयल का और 83 का इसका बुक वैल्यू है। Return on capital employed, return on equity दोनों काफ़ी बढ़िया है। देखिए अगर return on capital employed, return on equity पच्चीस परसेंट के ऊपर दिख रहे हैं तो कंपनी कुछ बढ़िया कर रही है, हम कह सकते हैं। चार हज़ार करोड़ की इसकी सेल है और कंपनी की मार्केट कैप है दो हज़ार करोड़ की, उस हिसाब से आप देख सकते हैं। लेकिन जो ये काम करते हैं, जो ये ऑयल क्रिएट करते हैं, ये काफ़ी सारी कंपनीज को ये डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उनके बड़े-बड़े कस्टमर्स हैं, ये हमने पहले भी बात कर रखी है।
पर ज़रूर देखिए अगर नंबर्स की बात करें तो कंपनी के नंबर्स ठीक है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से क्या ग्रो कर पा रहे हैं। अगर हम नंबर्स देखा जाए तो 16 परसेंट कंपनी की तीन साल की ग्रोथ रही है, ऑलमोस्ट अट्ठारह परसेंट की, और जो मुनाफे की ग्रोथ रही है वन सिक्सटी एट परसेंट की रही है। अगेन कोविड के कारण आपको नंबर्स में इस प्रकार का फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा। बट अगर आप खुद नोटिस करेंगे तो 2016 में 1700 करोड़ की सेल थी, आज वो बढ़ते बढ़ते चार हज़ार करोड़ की पहुंच चुकी है। और जो मुनाफा था वो दोस्तों कंपनी का करीबन 26 करोड़ का था और बढ़ते बढ़ते 200 करोड़ के पार पहुंच चुका है। तो ग्रोथ तो हमको देखने को मिली है। ज़रूर देखिए कंपनी की जो मार्जिन है, राइट, जो मार्जिन पावर है स्पेसिफिकली अगर मैं बात करता हूँ वो ज़्यादा नहीं है, सात आठ परसेंट है, लेकिन उसको भी कंपनी ने ओवर द ईयर्स ठीक ठाक इंक्रीज किया है और अब आठ परसेंट पर लेकर आ गई है जो पहले नहीं था। तो मेरे हिसाब से कंपनी ग्रो कर रही है। स्पेसिफिकली देखिए अगर इनके नंबर्स भी देखा जाए तो ऐसे नहीं कि बहुत वीक है, कंपनी के नंबर्स स्टेबल है, मार्जिन स्टेबल है, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा पेशेंस रखा जा सकता है। अगेन ये बात जो भी ध्यान रखिएगा, हम बात कर रहे हैं एट दी एंड आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से तो अपना जो भी कंसल्टेशन है वो करना ही है। नेक्स्ट है दोस्तों ईक्यू लाइटिंग करीबन दो हज़ार एक सौ सत्तर करोड़ की मार्केट कैप है और टू एटी वन पे चल रहा है। अगेन टू सेवेंटी सेवन का इसका भी लो है। थर्टी परसेंट का इसका आर ओ सी है, आर ओ ई काफ़ी बढ़िया है चालीस परसेंट का, तो यहाँ पर भी ये तो बढ़िया ही है। अ, अगर बात करता हूँ दोस्तों कंपनी की सेल्स की, राइट, तो हम सेल्स से कंपेयर करेंगे हर कंपनी को, तो दोस्तों पिछले तीन साल में अट्ठारह परसेंट की कंपनी की सेल्स ग्रोथ है, प्रॉफिट ग्रोथ करीबन थर्टी फोर परसेंट का है। जो भी कंपनी के रिसेंट नंबर्स निकल कर आए थे जो हमने दिसंबर के क्वार्टर के देखे, उसमें कंपनी ने 117 करोड़ की सेल करी और कंपनी ने कुल मिलाकर जो मुनाफा बनाया था वो 25 करोड़ का बनाया था। अब ये देखिए सिंपल सी बात है, इनकी उस प्रकार से ग्रोथ देखने को नहीं मिल पा रही है। मतलब कंपनी के नंबर्स अगर आप देखेंगे पहले तो काफ़ी नीचे चले गए थे, बट उसके बाद कंपनी उस तरीके से नंबर्स जो है वो पेश नहीं कर पाई साल भर साल के अंदर, मतलब यहाँ पर उस प्रकार की ग्रोथ देखने को नहीं मिली। आई थिंक ये एक बड़ा फैक्टर है जिसके कारण शेयर गिर रहा है। बाकी देखा जाए तो नो डाउट देखिए कंपनी के ऊपर वैल्यूएशन को तो हम कोई ज़्यादा चिंता नहीं कर सकते। वैल्यूएशन तो कंपनी को कोई ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हमको नज़र आ सकते हैं, बट द थिंग इज़ जो मेरे हिसाब से जो मुझे नज़र आता है कि जो इंडस्ट्री का एवरेज है वो करीबन चालीस का है, राइट। तो उस हिसाब से जैसे मैंने कहा वैल्यूएशन ऐसे नहीं लगता है बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव आपको देखने को मिलेंगे, बट ठीक है मेरे हिसाब से थोड़ी बहुत गिरावट हमको देखने को मिल रही है, ज़रूर बावन हफ्तों के लो पे चल रहा है, बट देखा तो बहुत बुरी कंपनी नज़र नहीं आ रही है ऑन द फर्स्ट फेस, ये साफ नज़र आ रहा है। अगला क्वेश्चन है मुथूट माइक्रोफिन पर वीडियो बनाइए। तो देखिए स्पेसिफिकली मुथूट माइक्रोफिन की भी प्रॉब्लम यही हमको देखने को मिल रही है कि अभी जो रिसेंट एक्शन हुआ काफ़ी सारी एन बी एफ सीज़ पे, क्या कहीं आगे चल के इधर ना हो जाए, उसका भी एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। बट ठीक है, वहाँ पर भी मैंने जैसा कहा कि अभी उनका बड़ा प्रॉब्लम मेरे को जो नज़र आता है वो ये कि इनके फाइनेंसिंग मार्जिन जो है वो थोड़े से डिप कर रहे हैं, राइट। तो अगर कंपनी अपने फाइनेंसिंग मार्जिन्स को और बढ़ा लेगी तो वो वो आपको बढ़िया देखने को मिलेगा कि किस तरीके से वो अपने मार्जिन्स को इंक्रीज करते हैं। और दूसरा जैसा मैंने कहा एन बी एफ सीज़ के ऊपर जो एक्शन हमको देखने को मिल रहा है ये भी थोड़ा सा खतरा है, वो मुझे नज़र आता है। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन, सूरज एस्टेट पर वीडियो बनाएं। सो करीबन 1180 करोड़ की इसकी मार्केट कैप है और अभी अगेन यहाँ पर भी सिचुएशन सेम है कि बावन हफ्तों के लो पे ट्रेड कर रहा है।
Return on capital employed, return on equity काफ़ी बढ़िया है, वहाँ पर कोई इशू नहीं है। सेल्स कंपनी की अगर मैं बात करता हूँ ग्रोथ की, तो कंपनी की ग्रोथ पे यहाँ पर आप साफ देखेंगे कि कंपनी की ग्रोथ ठीक है, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ताबड़तोड़ कंपनी के नंबर्स आ रहे हैं, बट अगर आप इसको कंपेयर करेंगे 2019 में 35 करोड़ की कंपनी की सेल थी और उसके बाद 306 करोड़ की हो जाती है दो सौ, दो हज़ार तेईस तक, तो आप समझ सकते हैं किस प्रकार की ग्रोथ आई है। कंपनी का मुनाफा अगर आप नोटिस करेंगे तो दोस्तों कंपनी का मुनाफा 2 करोड़ था 2019 में और अब 32 करोड़ हो चुका है, तो यहाँ पर भी काफ़ी बढ़िया तरीके से कंपनी ने जंप किया है। देखिए बेसिकली जो कंपनी है ये ज़्यादातर रीडेवलपमेंट का काम करती है, मुंबई के पोश इलाकों में इनका दोस्तों रीडेवलपमेंट का काम चलता है। तो मेरे हिसाब से इधर कोई कंपनी में कोई खास प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अगर मैं बात करता हूँ वैल्यूएशन को लेकर, राइट, अगर वैल्यूएशन देखा तो 36 का पी है और जो इंडस्ट्री का एवरेज है वो 28 का है, लेकिन इधर अगर आप दूसरी कंपनीज को देखेंगे तो इन वैल्यूएशन पे मिल जाती है, राइट। तो ऐसा नहीं कि कंपनी के वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा नीचे है, बट बहुत ज़्यादा ऊपर भी नहीं है। बट स्पेसिफिकली देखिए ये कंपनीज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि इनको काम मिलता रहना चाहिए। काम नहीं मिलेगा तो नो डाउट देखिए कंपनीज को काफ़ी सफ़र करना पड़ता है, वही मेरे हिसाब से एक बड़ा फैक्टर है। बट ये कंपनी ने पहले कहा था कि मैंने इनका इंटरव्यू सुना था तब इनके पास अच्छे खासे अभी ऑर्डर बुक है, तो ज़्यादा चिंता वाली बात नज़र नहीं आती है ऐसा अभी तो यही दिखता है। बट जैसे मैंने कहा कि अपने at the end financial advisor से आपको कंसल्ट करना है, जो भी आपका इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन हो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कर रहे हैं। जो हम रिव्यू कर रहे हैं वो देखिए सिर्फ अपना पर्सनल ओपिनियन है, सही होगा गलत होगा ये आगे बताएगा, बट ज़रूरी नहीं कि सही हो, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही था, ज़रूर बहुत सारे क्वेश्चंस अभी बचे हुए हैं, अब उनको हम डेली बेसिस पे लेंगे। इस वीडियो में इतना ही था। अगर आप लोगों को क्वेश्चन पूछना है वापस से तो आप भी पूछ सकते हैं कहाँ पर, कमेंट सेक्शन में। Thank you friends for watching this video.